आप अप कि अब पर रहे हैं वेजिटेटिव प्रोफागेशन की अडवांटेज एंड डिसद्वांटेज के हमारे पास वेजिटेटिव प्रोफागेशन की हैं यह लीज रूट और उसकी स्टैम से जो कि अब प्रोफागेशन की अडवांटेज के हैं और डिस अडवांटेज के हैं सबसे पहले हम यह बताते हैं कि अब पास जो भी बैनिफिशल करेक्टर्स हैं जो भी हमारे लिए फायदा में उसके ख़सुसियात हैं वह हम उसको महफूज कर लेते हैं और हम को इसमें पॉलिन प्रोफागेशन की जरूरत नहीं होती और इस तरह हम एक प्लांट्स के मुखली पार्ट्स को दुबारा मतलब लगा कर नया पौदे बना कर हमने नमबरों प्लांट्स का रेशियो हम बहुत ज्यादा इंक्रीज कर सकते हैं एक ही प्लांट्स से हम बहुत ज्यादा के लिए प्लांट्स कर सकते हैं और इसी अमल के जरीए हम सीड लेस ऐसे फ्लू टक त्यार करते हैं जिन में सीड नहीं होता है और हमाईर पास नेट्स्ट है डिस अड़वांटिज डिस अड़वांटिज में यह है क्योंकि हमने एक ही जो पहले वाला पौदा उसी से नया होता बनाना है ठीक है तो उसमें कोई genetic variation नहीं होगा क्योंकि वही उसी चीज का हूँ वहू चीज बनेगी genetic variation तो तब आएगा जब हमारे पास sexual reproduction होगी यह sexual में genetic variation नहीं आता और दूसरा उसका सबसे गड़ा disadvantage यह है कि अगर उस crop में किसी को भी अगर पहले वाला जो है जिससे हम produce कर रहे हैं पूरी crop अगर उसके जो parent है उसको अगर थोड़ी से कोई भी disease लग जाती है तो next हमारे पास जो भी हम फसल त्यार कर रहे हैं वो पूरी की पूरी उसी disease का शिकार होगी और हमें बहुत ज्यादा नुकसान करना होगा और इसके साथ हमारा आज का यह topic खतम हुआ अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी है तो like करें कमिट करें और हमारे चैनल का बेल आइकन